हेलो दोस्तों, <clears throat> नमस्कार। तो हम लोग देखने जा रहे हैं आपके 17 October 2022 का the Hindu Newspaper को। तो चलिए हम लोग इसकी शुरुआत करते हैं। <clears throat> ये सब जो है सो आपका एडवर्टीजमेंट है। <clears throat> यहाँ से आपका पेपर शुरू होता है और इस पेपर में जो सबसे पहला आर्टिकल है जो कि चाइना से रिलेटेड है। तो चूँकि चाइना हमारा पड़ोसी देश है और आपको पेपर टू में इसके बारे में स्पष्ट रूप से बात किया गया है, ठीक है। तो हम लोग जो है सो इसको, इस आर्टिकल को <clears throat> यहाँ पे देखने की कोशिश करेंगे कि चाइना यहाँ पे कहने की कोशिश क्या कर रहा है। तो चलिए हम लोग इसकी शुरुआत करते हैं। तो यहाँ पे बात जो की गई है, हम्म, तो चाइना जो लीडर है Xi Jinping Sunday lay out the decade long vision planning the boost the country economic and the military strength and the self reliance in the science and technology. समझिएगा जरा बात को, यह इम्पोर्टेंट आर्टिकल है। तो यहाँ पे कहाँ कहाँ पॉइंट पे बूस्ट करने की बात हो रही है और इनका जो है सो एक दस साल का विजन ये पुट कर रहे हैं, ठीक है। डिकेड अलॉन्ग जो है सो विजन हो गया। और बूस्टिंग की बात होती है इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से, मिलिट्री पॉइंट ऑफ व्यू से, और सेल्फ रिलायंस होगा किसमें, साइंस एंड टेक्नोलॉजी में। इवन ही आपको वार्न करते हैं रेजिंग द एक्सटर्नल थ्रेट्स, और जो उनका एक्सटर्नल थ्रेट्स है उसको वार्न करते हैं increasing the turbulent in the world में, और जो वर्ल्ड में अभी जो चल रहा है वो तो उसमें वो वार्न करते हैं कि हमारे जो है सो बीच में कोई नहीं आए। ओके, आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पे। ये आर्टिकल जो है सो आगे भी पेज पे एक जगह कवर है तो उसको वहाँ से देखेंगे, लेकिन यहाँ पे थोड़ा देख लेते हैं। Opening the Communist Party of the China, opening the Communist Party of the China, यहाँ पे आपको क्या कहा गया है, तो यहाँ पे यह कहा गया है आपको कि opening the Communist Party of the China National Congress में which will mark the start of the Xi third five year term. तो यहाँ पे आपको शी जिनपिंग का जो है सो जो है सो पाँच ईयर का तीसरा टर्म जो है सो शुरू हो रहा है। और यहाँ पे आपको the Chinese president and the CPC general secretary said आपको पार्टी विजन 2035 के लिए यहाँ पे was significantly increase the economic strength, science and technology capacity and साथ में कॉम्प्रिहेंसिव नेशनल स्ट्रेंथ, ये तीन पॉइंट पे इनका जोर है। तो हम लोग एक बेसिक पॉइंट ऑफ व्यू देखना चाह रहे हैं इसका, और कुछ नहीं है इसमें।
तो ये जो है सो तीन पॉइंट पे जोर दे रहे हैं। और यहाँ पे आपको इकोनॉमिक स्ट्रेंथ हो गया, साइंस एंड टेक्नोलॉजी हो गया जो कि सेल्फ रिलायंस करेगा। आगे हम लोग बात करेंगे यहाँ पे project, private project give investment boost in the quarter two में, तो इसको हम लोग थोड़ा देखेंगे। हालाँकि ये भी जो है सो, अ, आपको आगे आने वाले पे, अ, पेज पे है, लेकिन यहाँ पे कुछ डेटा वगैरह दिया है उसको हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए <clears throat> जो table list of the number value and the changes in the value of the new project announce in the financial year तेईस के अगर हम बात करते हैं यहाँ पे, तो मैन्युफैक्चरिंग हो गया, मैन्युफैक्चरिंग के अलावा जो है सो माइनिंग हो गया, इलेक्ट्रिसिटी हो गया और <clears throat> इरिगेशन हो गया और ऑल सेक्टर हो गया, ठीक है। और यहाँ पे इन्वेस्टमेंट की जो बात की गई है तो change the value year by year की बात करते हैं तो बाकी यहाँ पे माइनिंग में निगेटिव में है, इलेक्ट्रिसिटी में भी निगेटिव में है, बाकी सब में पॉजिटिव में है। बात करते हैं यहाँ पे तो कहा गया है कि India private sector in investment announcement scored 66% between जुलाई से लेकर सितंबर नियरली 5.7 लाख करोड़ का compare to the first quarter of 2022-23। Even there was a worrying dip in the execution rate, but यहाँ पे कहा गया है कि ये जितना किया है लेकिन एग्जीक्यूशन रेट में यहाँ पे प्रॉब्लम है। फॉर आउटस्टैंडिंग प्रोजेक्ट ऑलरेडी जो कमिटेड है उसमें कोई काम या बहुत तेज़ी से काम नहीं हो रहा है और नए प्रोजेक्ट अनाउंस किए जा रहे हैं। अब यहाँ पे बात की गई है कि जो फर्स्ट क्वार्टर में है तो यहाँ पे quarter one of the year had reported आपको twenty point five percent subsequent dip in the new investment. Second quarter में जो है सो boosted by the super mega project like the Vedanta का है आपको 1.5 लाख करोड़ का है प्लान से चिप्स इन द गुजरात का। उसके बाद जो है सो आपको driving a sharp jump 41% investment in the project में। तो ये जो है सो हम लोग आने वाले जो इसका पेज नंबर 12 है या उससे आ, आ, और ज़्यादा आगे नेक्स्ट आर्टिकल जो कि एक इम्पोर्टेंट आर्टिकल में आएगा आपका कि schedule caste panel cannot initiate the inquiry on the unsustained complaints. तो मान लीजिए जो कंप्लेन है वह सही नहीं है तो आप जैसे इंक्वायरी नहीं इनिशिएट कर सकते हैं, यह दिल्ली हाई कोर्ट का कहना है। तो ज़रा इसमें देखते हैं हम लोग कि <clears throat> क्या पॉइंट ऑफ व्यू रखा गया है। तो यहाँ पे कहा गया है कि Delhi high court has recently ruled that National Commission for the Schedule Caste cannot initiate an inquiry based on the suspicious complaint and साथ में अनसस्टेन्ड जैसो एलिगेशन के आधार पे made by a person belonging to the schedule caste.
यहाँ पे कहा गया है कि Justice Yashwant Varma observe that the panel is empowered to initiate an inquiry provided a member of the scheduled caste is able to establish at least prima facie, मतलब, अ, पहला ऑब्जर्वेशन में he had been ill treated और discriminated solely on accounts of that belong to the that community. तो यहाँ पे कहा गया है कि आप जब भी इस टाइप के इनिशिएटिव को ले रहे हैं कि आप किसी के खिलाफ में चार्ज फ्रेम करने जा रहे हैं या इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं for the framing the charges, then आपको पहले एश्योर करना पड़ेगा कि उसको उसके कम्युनिटी के आधार पर डिस्क्रिमिनेट किया गया है। तो यह आर्टिकल 14 जो कि राइट टू इक्वालिटी में आता है, आर्टिकल 17 जो कि आपको, आ, एक तरह से कहा जाए डिस्क्रिमिनेशन के आधार पर जो किया जाता है उसमें आता है। High court observe, observe, observation came while deciding the plea of a company against which commission had initiated an inquiry over the termination of an engineer belonging to the scheduled caste September 2012 में। अब सोचिए कि 2012 से एक केस चल रहा। इंजीनियर कंप्लेंट किया कि sacked engineer had just moved the panel alleging that company had harassed him and the <clears throat> different method he belong to a scheduled caste. अब यहाँ पे हमें देखिए, अभी थोड़ा सा जो है सो प्राइवेट बातें हो गई जो कि हमारे काम की नहीं है। तो हमारे काम की है कि इसमें से हालाँकि यह जो है सो पेपर 2 में आएगा और इसमें से आपके लिए काम की बहुत छोटी सी चीज़ यही है कि जब भी कंप्लेंट शेड्यूल कास्ट से रिलेटेड कुछ लिख रहे हैं तो इसमें यह बात को मेंशन कर सकते हैं कि national commission of the schedule caste जो है, जो कि 338 में आता है यह, तो वह जो है सो जो भी आपको, अ, इंक्वायरी को इनिशिएट करेगा तो वह जो चार्ज फ्रेम करने जा रहा है या जिस इंक्वायरी को इनिशिएट करने जा रहा है वह सस्टेनेबल इंक्वायरी होनी चाहिए। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट आर्टिकल हमारा है कि Punjab war on the drugs addiction among women goes overlooked. यहाँ पे कहा गया है कि आप जो पंजाब में ड्रग्स का जो केस है, चूँकि पंजाब हमारा जो है सो एक, आ, <clears throat> लैंड लॉक स्टेट है, उसके साथ में जो है सो बॉर्डर स्टेट है, और यहाँ पे आपको, आ, पाकिस्तान से ड्रग्स का बहुत बड़ा जो है सो सप्लाई होता है और हमारे यूथ को एक तरह से <clears throat> ड्रग के प्रति मोबिलाइज करके और उनके जीवन को बर्बाद किया जा रहा है। तो यहाँ पे एक दूसरा एंगल आया है जो कि, आ, वोमेन को लेके आया है कि यहाँ पे वोमेन को यहाँ पे, आ, नहीं देखा जा रहा है, क्योंकि वोमेन भी इससे जो है सो कहीं ना कहीं पीड़ित हो रही हैं। तो इसी पे बात किया गया है। थोड़ा सा हम लोग देखेंगे इसको, क्योंकि यह जो है सो एक नया एंगल आपको, आ, पुटअप कर रहा है, राइट टू इक्वालिटी, जिसमें जो है सो सिर्फ मैन ही नहीं है, वोमेन भी इसमें जो है सो शामिल हो रही हैं ड्रग्स लेने में।
तो यहाँ पे कहा गया है कि while Punjab is waging and the all out war against the drug, तो यहाँ पे पंजाब जो है सो अभी ड्रग्स के प्रति जो लड़ाई लड़ रहा है, it faces a Herculean task in the curbing the substance abuse by the women. और यहाँ पे एक बहुत बड़ी टास्क ये हो गया है कि वोमेन भी इसमें आते जा रही हैं, who have often been overlooked in the discourse में, और इसमें जो है सो गवर्नमेंट इसको ओवरलुक कर रहा है। अगेंस्ट दिस आपको backdrop a recent video show showing a young आपको <clears throat> inebriated woman by the road side back in the Kapurthala has caught the glare of the public eye. The married 22 years old addicted to heroin, और यह जो है सो 22 साल की लड़की है और हीरोइन लेते पकड़ी गई है। हैड बीन अंडरगोइंग आपको treatment in the state only जो है सो government run women's addiction centre at the Kapurthala. और यहाँ पे चूँकि इस टाइप की चीज़ें जो देखने को मिल रही है, जो कि यहाँ पे मैन के अलावा जो है सो वोमेंस का भी यहाँ पे सेंटर खोला गया है जहाँ पे वोमेन का ट्रीटमेंट होता है। In video which went viral in the social media and woman is heard saying that she gets her आपको चीता या हीरोइन, दैट इज द ये जो है सो कोड नेम होता है जनरली जो बेचते हैं, from the nearby Mehtabgarh village से, वेयर ड्रग आपको peddlers can frequently be found roaming about. और यहाँ पे उस लड़की ने बताया कि हमको मेहताबगढ़ से यह हीरोइन मिला था और यहाँ पे ड्रग पेडलर जो है सो फ्रिक्वेंटली मूव करते हैं here and there. The police आपको swung into the action and had re admitted this addiction centre पे इसको उसने जो है सो फिर से एडमिट किया, एडमिट किया गया। अब यहाँ पे जो है सो Sandeep Bhola deputy medical commissioner and साथ में कंसल्टेंट आपको साइकास्ट्रिस्ट एट द सेंटर, उन्होंने जैसे द हिंदू को जो बताया। अब यहाँ पे इस टाइप के जो केस स्टडी है देखिए, तो केस स्टडी है तो हमें चूँकि इस टाइप के केस स्टडी को अगर हम पूर्ण पढ़ने बैठेंगे तो बहुत टाइम ही लगेगा और हमें आउटपुट में बहुत कम चीज़ मिलेगा। तो हमें क्या करना है कि जब mains आंसर राइटिंग कर रहे हैं और ड्रग्स से रिलेटेड चीज़ें आप जब डील कर रहे हैं तो यहाँ पे दो टाइप की, एक ethics में क्वेश्चन बन सकता है जो कि केस स्टडी हो सकता है, और दूसरा क्वेश्चन आपको बन सकता है <clears throat> जीएस पेपर थ्री में ड्रग्स हो गया, उसके अलावा हाँ थ्री में बनेगा आपका डेफिनेटली, और वुमेन से रिलेटेड है पेपर वन में भी आएगा आपको। तो यहाँ पे क्या बात की जाएगी कि जो ड्रग्स का केस है उसमें सिर्फ मैन ही इन्वॉल्व नहीं है, वुमन भी इन्वॉल्व है। तो वुमेन सेंट्रिक अप्रोच के साथ में काम करना पड़ेगा गवर्नमेंट को ताकि इसको रिड्यूस किया जा सके। Okay, so this is the important point, keep in mind during writing the mains answer. Okay, <clears throat> चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, और ये सब एडवर्टीजमेंट है।
चलिए, ये सब पैसा, पब्लिक का पैसा बर्बाद होता है। चलिए यहाँ पे थोड़ा सा देखते हैं <clears throat> जो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट, ये आपका एडिटोरियल का पेज हो गया। तो यहाँ पे <clears throat> हम लोग देखेंगे जो रिसेंटली बॉम्बे हाई कोर्ट के ऑर्डर को सुप्रीम कोर्ट ने नलीफाई किया है उसके बारे में। तो यहाँ पे कहा गया the manner in which Supreme Court has suspend the operation of the Bombay High Court judgment. तो सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे सस्पेंड किया है जो है सो बॉम्बे हाई कोर्ट के जजमेंट को, discharging G N Sai Baba and others, जो कि मॉइस्ट एक्टिविटी में कहीं ना कहीं ये लोग पाए गए थे और इनके ऊपर जो है सो यूएपीए लगाया गया था, तो इनको छोड़ा जा रहा था <clears throat> तो सुप्रीम कोर्ट ने रोक दिया है। It is true that conviction by the trials court with proof Sai Baba and four others being जो है सो sentence life and other ten years के लिए। तो यहाँ पे किसी को, साईं बाबा को दस लाइफ सेंटेंस है और अदर को जो है सो दस साल का है अंडर द यूएपीए के अंदर में, was set aside by the high court and not on the merits but only a technical grounds पे। तो हाई कोर्ट का कहना है कि यह जो काम किया गया है मेरिट्स के आधार पे नहीं है, यह काम जो है सो टेक्निकल ग्राउंड के आधार पे है। एंड स्टेट में फील एग्रीव्ड, और यहाँ पे जो है सो कहीं ना कहीं स्टेट को यहाँ पे दोषी ठहराया गया। However the apex court have been more restrained while the entertaining the appeal against the order. तो यहाँ पे एपेक्स कोर्ट जो सुप्रीम कोर्ट है वो बहुत तेज़ी से इस को समझा और या बहुत तेज़ी से एक्शन लिया है, उसको थोड़ा सोच समझ के एक्शन लेना चाहिए according to the writer. Okay, तो कोर्ट के एक्शन को यहाँ पे एक क्रिटिसाइज टोन है, तो हमें जो है सो इसमें से क्या निकल के आता है पूरा आर्टिकल पढ़ने के बाद ही समझ में आएगा। तो चलिए देखते हैं और इसमें देखते हैं कि हमें हमारे काम की चीज़ क्या निकल के आती है। द कोर्ट शो आपको extraordinary zeal in the fulfilling the Maharashtra government wish to have been immediate hearing. ठीक है, a special bench of the justice M R Shah Bela Trivedi was formed to hear the appeal on the Saturday. Consider the circumstances, the accused have spent a year in. तो यहाँ पे कहा गया है कि अक्यूज है सो ट्रायल में ही काफ़ी टाइम बिता लिया है। प्रोफेसर साईं बाबा इज डिसेबल है and soon after her discharge they were required to file a bond under the procedure requires even those acquitted to be available for the future proceeding in the case there is a, <clears throat> an appeal. उसके बाद में कहा गया है कि यह जो है सो डाउटफुल है whether the court should have responded with such swiftness just uh, to a suspend uh, judgment that have given detailed reason for the discharging the accused. तो यहाँ पे कहा गया है कि भाई आपने जल्दी से सस्पेंड कर दिया इस ऑर्डर को, इसके पीछे का कारण क्या था ये आपने बताया नहीं।
अब यहाँ पे बात किया गया है आपको कि gist of high court verdict is that in the case of the five accused, one आपको <clears throat> वन ऑफ देम इसमें से मर गया है और द सैंक्शन देयर आपको, uh, under the UAPA was invalid because their, uh, material was placed before the sanctioning authority and sanction obtained on the same day. तो यहाँ पे कहा गया है कि जो सैंक्शनिंग अथॉरिटी, देखिए कुछ आपको, अ, बहुत ज़्यादा टेक्निकल में नहीं जाना हमें, अगर आप बहुत ज़्यादा टेक्निकल में जाइएगा तो ज़बरदस्ती का वो टाइम वेस्ट होगा और उसका यूटिलाइज आप एग्जाम में नहीं कर पाएंगे। <clears throat> There was no summary of the analysis of the evidence. और यहाँ पे जो क्योंकि, अ, जो, अ, एविडेंस फॉल आउट है उसके आधार पे कोर्ट यह जजमेंट लिया है by the independent reviewer and assign the grant to the of the sanction. In case of the professor Sai Baba आपको cognizance, uh, was taken and even witness was examined before the sanction order arrived, rendering the entire proceeding void. The government may have an <clears throat> uh, बोलता कि arguable case going by the section 465 CrPC that an error, omission and the अभी तो बोले काफ़ी ज़्यादा टेक्निकल वर्ड का यूज किया गया है जो कि हमारे काम का बिल्कुल नहीं है, ठीक है। बट एक बार जो है सो एडिटोरियल में आया है तो एक बार देख लेते हैं। उसके बाद कहा गया है आपको कि <clears throat> there is a issue have been elaborately dealt with the High Court. The bench has concluded that when dealing with the special law such as the, यहाँ पे कहा गया है कि अगर आप UAPA से जो कि स्पेशल लॉ है आप डील कर रहे हैं, every safeguard provided by the legislature however small must jealously protected. 1976 में <clears throat> judgment does give the Supreme Court the power to suspend the acquittal order, but as a matter of the principle and benefit of the acquittal and discharge must not आपको interdicted by the appellate court, बोलता कि with, uh, without the आपको फुल हियरिंग। अब यहाँ पे कहा गया है कि देखिए अगर आप किसी को, uh, छोड़ रहे हैं और वह जो है सो कहीं, uh, विशेष रूप से कहीं पे वो वर्डिक्ट है, uh, वर्डिक्ट में फंसा हुआ है, तो अगर छोड़ने के पीछे जो है सो जो प्रिंसिपल होना चाहिए कि जिसको छोड़ रहे हैं उसको बेनिफिट हो, या जैसे discharge must not be enter आपको, इंटरडिक्टेड बाय द अपीलेट, और अपील में जाके वो कहीं मतलब कि आप राइट वे में छोड़िए, मतलब कि रॉन्ग वे में नहीं छोड़िए, सिंपल सी बात यही है। <clears throat> तो यहाँ पे कुछ खास निकल के आ नहीं रहा इस आर्टिकल से आपको, बहुत है तो यूएपीए के बारे में आप लिख सकते हैं, और यूएपीए में भी अगर आपसे कहा जाए तो यूएपीए में हम लोग बहुत पहले बहस हो चुकी है, तो यहाँ पे और कुछ खास है नहीं। Food day as a reminder to the leave no one behind. अब ये क्या है इसको थोड़ा सा देखते हैं हम लोग, ठीक है।
एक्चुअल में ये ग्लोबल हंगर इंडेक्स वगैरह से रिलेटेड होगा, जो कि भारत सरकार इसको डिनाई कर रहा है अभी वर्तमान केस में। तो यहाँ पे globally food and nutrition security continue undermined by the impacts of the COVID nineteen pandemic, और साथ में क्लाइमेट चेंज हो गया और spiraling food inflation, conflict and the inequality. अब देखिए यहाँ पे बहुत सारे वर्ड की चर्चा किया गया है कि ग्लोबली जो है सो फूड एंड न्यूट्रिशन सिक्योरिटी जो है सो कंटिन्यू अंडरमाइन किया जा रहा है बाय द इम्पैक्ट्स, जो कि कोविड नाइन्टीन का इम्पैक्ट्स है, क्लाइमेट चेंज है और फूड इन्फ्लेशन हो रहा है, कॉन्फ्लिक्ट है, इनइक्वालिटी है। तो ये सब कॉज हैं एक तरह से कहा जाए तो, और गवर्नमेंट जो है सो यहाँ पे ध्यान नहीं दे रही है। टुडे आपको यहाँ पे कहा गया है कि अराउंड कहा गया कि today around 828 million people where world wide do not have the enough to eat and साथ में जैसे 50 million people are the facing सब, मतलब कि बहुत बुरे हंगर से गुजर रहे हैं। तो ये डेटा चूँकि यहाँ पे राइटर ने कोई आ, वो नहीं दिया हमको कि कहाँ से डेटा लिया गया है, तो जब तक हमें कोई प्रूफ नहीं हो हम लोग इस डेटा का यूज नहीं कर सकते हैं, आपको पता है। बट हाँ, ये आपको interview वगैरह में इसका यूज कर सकते हैं। अब यहाँ पे जो बात की गई है हंगर हॉट स्पॉट आउटलुक 2022-23, a report by the Food and Agriculture Organisation United Nation का। तो याद रखिएगा यहाँ से दो चीज़ें चल निकल के आई है आपके पास में, एक तो hunger and hunger hot spot outlook 2022-23, a report by the Food and Agriculture Organisation by the United Nation and World Food Programme W F P का है। तो ये दोनों मिलकर इसको निकालते हैं। फॉर ए बोर्ड से आपको escalating hungers over the 205 million people and the across the 45 country. अब इनका कहना है कि भाई देखो, तो जो आपका हंगर हॉट स्पॉट आउटलुक 2022-23 का आया है, इसके हिसाब से फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन और साथ में डब्ल्यू एफ पी मिलके निकालते हैं। तो इनका कहना है कि हंगर एस्केलेट कर रहा है, बढ़ रहा है और आज के डेट में 205 मिलियन पीपल इससे कहीं ना कहीं प्रभावित हैं। और उसके अलावा अगर हम बात करते हैं आपको, तो उसके अलावा <clears throat> 45 कंट्री में जो है सो लोग इससे प्रभावित हैं। और यहाँ पे कहा गया है कि emergency food assistance to survive, उनको सर्वाइव करने के लिए आपको इमरजेंसी फूड आपको स्टॉक की सप्लाई करनी पड़ेगी अकॉर्डिंग टू द रिपोर्ट। आगे बढ़ते हैं तो World Food Day October 16 has been reminder as ensured that the most vulnerable people within our community have easy access, safe and the nutritious food. The promise to end the आपको हंगर बाय 2030 तक, Only through the collective and the transformational action to the agriculture system में बेटर प्रोडक्शन हो सकता है तो होगा, बेटर न्यूट्रिशन हो जाए, बेटर एनवायरनमेंट हो जाए एंड बेटर लाइफ हो जाए। तो 2030 तक हमें क्या कहेगा, हंगर को अगर ख़त्म करना है तो हमें कलेक्टिव अप्रोच लेना पड़ेगा और ट्रांसफॉर्म करने का, ट्रांसफॉर्म करना पड़ेगा अपने एग्रीकल्चर को, एग्रीकल्चर फूड सिस्टम को, बढ़िया प्रोडक्शन हो, उसमें न्यूट्रिशन की मात्रा अच्छा हो, बेटर एनवायरनमेंट हो और बेटर लाइफ हो। तो ये बातें कही गई है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। ये आर्टिकल आपको आ, एक तरह से वर्दी है, इसलिए हम लोग इसको डिस्कस करेंगे। आगे बढ़ते हैं। बेटर प्रोडक्शन बेटर न्यूट्रिशन के बारे में बात हो रही है। तो इंडिया है, अब यहाँ पे इंडिया के बारे में बात किया गया। India has had an inspiring journey towards the better production and achieving the self sufficiency and is now one of the largest agriculture product exporter. तो इंडिया को जो इंडिया ने अचीव किया है उसके ऊपर बात किया जा रहा है कि इंडिया जो है सो यहाँ पे अच्छा काम कर रहा है। अब बात की गई है आपको कि 2022-23 में <clears throat> सॉरी आपको 2021-22 में <clears throat> 49.6 डॉलर बिलियन डॉलर का टोटल एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट था एंड 20% इंक्रीज जो है सो 2020-21 से यहाँ पे देखने को मिल रहा है। However, recent climate shock raise the concern about the India wheat and rice production. और नया जो क्लाइमेट चेंज आ रहा है उसमें इंडिया को हो सकता है कि शॉक लग सकता है नेक्स्ट ईयर में। उसके बाद में कहा गया it is important to place a greater focus on the climate. आपको एडेप्टेशन पे हमें ज़्यादा फोकस की ज़रूरत है एंड साथ में रेजिलियंस बिल्डिंग की ज़रूरत है। <clears throat> बाई 2030 India population is expected to rise 1.5 billion और 2030 तक इंडिया का पॉपुलेशन जो है सो राइज होकर के 1.5 बिलियन हो जाएगा। Agriculture food system will need to provide for and sustain support and increasing the population. और जो आपका एग्रीकल्चर फूड सिस्टम है उसको हमें सपोर्ट करने की ज़रूरत होगा। <clears throat> There is increase the recognition to the move away from the conventional input intensive agriculture towards the more inclusive, effective and the sustainable agriculture food system would facilitate better production. तो हमें अब यहाँ पे ध्यान देना पड़ेगा कि आने वाले समय में हमें जितना रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से हमें उसका फुलफिलनेस हो। उसके बाद कहा गया है कि there have also been a series of the initiative government of India के द्वारा यहाँ पे बहुत सारे इनिशिएटिव भी लिया गया है, उसके बारे में बात की जा रही है। तो थोड़ा सा उस इनिशिएटिव के बारे में बात की गई है तो उसको हम लोग थोड़ा देख लेते हैं। तो यहाँ पे कहा गया है कि आपको बेटर प्रोडक्शन हो, इम्प्रूविंग द फूड एक्सेस हो and specially for the vulnerable population के लिए ये चीज़ें हो। <clears throat> Since 1948 Food and Agriculture Organization continue to play a catalytic role in the India progress area of the crop livestock में, साथ में फिशरीज में, फूड सिक्योरिटी में और साथ में जैसे management of the natural resources through the sustainable practices. तो यहाँ पे कहा गया है कि 1948 से लेकर के आज तक जो फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन है सस्टेन वे में वह इंडिया के कैटलिक रोल निभाने के लिए प्रेरित किया है या मदद किया है, जिससे इंडिया जो है सो इस फील्ड में सेल्फ सफिशिएंट बना है। ओके, आगे बात करते हैं। World Food Day is the reminder आपको leave no one behind and is opportunity perhaps the most urgent one is recent history for the nation to strengthen the food security nets and provide access the essential nutrition for the millions and promote livelihood for vulnerable communities के लिए। ओके, आगे बात करते हैं यहाँ पे <clears throat> नेक्स्ट जो पॉइंट है वह ये है, one of the India greatest contribution to the equity in the food, जैसे आपको National Food Security Act N F S A in 2013 में विच आपको एंकर्स करता है targeted public delivery T D P S, साथ में आपको पीएम पोषण हो गया, आ, इसको मिड डे मील पहले कहा जाता था, and the integrated child development I C D S हो गया। तो ये सब जो है सो कहीं ना कहीं न्यूट्रिशन के फील्ड में मदद कर रहे हैं। तो इंडिया फूड सेफ्टी नेट से कलेक्टिवली रीच आपको वन बिलियन बिलियन का हो गया है आज के डेट में। World Food Programme works with the state and the national World Food Programme जो है सो स्टेट गवर्नमेंट और नेशनल गवर्नमेंट के साथ मिल करके यहाँ पे काम करता है, स्ट्रेंथ करता है। This system and reach the people who need आपको the most. The government continues take various measure to improve this programme with आपको डिजिटा डिजिटाइजेशन हो गया and measure such a rice fortification हो गया, बेटर हेल्थ हो गया और सैनिटेशन हो गया। तो यहाँ पे कहा गया है आपको कि जो गवर्नमेंट अभी न्यूट्रिशन के फील्ड में अच्छा काम कर रहा है और इसको आगे बढ़ाने के लिए फोर्टिफिकेशन जो फूड में न्यूट्रिशन को ऐड किया जा रहा है ताकि बेटर हो हेल्थ हो सके, और सैनिटेशन के फील्ड में भी गवर्नमेंट काम कर रही है ताकि जब तक बेहतर हेल्थ नहीं होगा तब तक आपके खाने से मतलब नहीं है, बेहतर हेल्थ होना ज़्यादा ज़रूरी है। आगे बात करते हैं तो फूड सेफ्टी नेट्स है and inclusion are linked with the public procurement. तो यहाँ पे जैसो चूँकि पब्लिक प्रोक्योरमेंट से जो फार्मर हैं उनको फ़ायदा हो रहा है, बफर स्टॉक पॉलिसी लेके आया गया है, visible during the global food crisis 2008 से 12 के बीच में जब क्राइसिस आया तो आपको पब्लिक फूड पब्लिक फूड का प्रोक्योरमेंट हो गया, जो कि किसानों के एमएसपी पे फूड हम लोग खरीद लेते हैं किसानों से, और बफर स्टॉक पॉलिसी आया ताकि हम लोग उसको जैसो एफसीआई उसको मेंटेन करता है। तो यहाँ पे and COVID nineteen pandemic fall out whereby the vulnerable and the marginalised family in India continue to be buffered आपको T D P S with the become the lifeline है आज के डेट में यह।
International Monetary Fund paper title जो है सो पेंडेमिक पॉवर्टी एंड इनइक्वालिटी, तो ये जो है सो आपको आईएमएफ का है। एविडेंस देता है from India asserted that the extreme poverty was maintain below the 1% in 2020 में ड्यू टू द प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना। तो यहाँ पे आपको जो एक्सट्रीम पॉवर्टी में 1% लोग हैं उनको भी बचाया गया है, मेंटेन किया गया है, जो कि आपको <clears throat> प्रधानमंत्री जो है सो गरीब कल्याण योजना जो कि कोविड नाइन्टीन में था। इंडिया आपको upcoming G twenty presidency is an opportunity to bring food and साथ में जैसे nutrition security to the every very centre आपको रेजिलिएंट आपको इक्विटेबल फ्यूचर हो गया। चलिए आपको एक बेटर इन्वायरमेंट के थोड़ा सा बात कर लेते हैं कि what is saying this things. Nutrition and यहाँ पे बात की गई है आपको कि nutrition and agriculture production are not only impacted by the climate change but also link the environmental sustainability. तो यहाँ पे न्यूट्रिशन और साथ में जैसे क्लाइमेट एग्रीकल्चर प्रोडक्शन जो है सो ओनली क्लाइमेट चेंज और साथ में जो है सो इन्वायरमेंटल इशू पे डिपेंड करता है। इसमें सॉइल का डिग्रेड होना, excess use of the chemical होना, non judicious use of the water होना और उसके बाद में declining the nutrition value of the food products need urgent attention. तो ये सारा चीज़ को देखते हुए हमें अर्जेंट अटेंशन की ज़रूरत है ताकि इसको सही किया जा सके। और उसके अलावा जैसे मिलेट है have received renewed attention as a crops are food for the nutrition हो गया, हेल्थ हो गया, एंड साथ में <clears throat> आपको एक तरह से धरती बचाया जा सकता है। एज क्लाइमेट स्मार्ट क्रॉप्स, हमें क्लाइमेट स्मार्ट क्रॉप को लेके आने की ज़रूरत है। हार्डियर देन अदर आपको सेरल्स हो गया, सिंस दे नीड आपको फीवर इनपुट्स, और यहाँ पे जैसे हमें कम इनपुट की ज़रूरत है और लेस आपको एक्सट्रैक्टिव सॉइल और सॉइल से यह कम न्यूट्रिशन लेता है एंड कैन सर्वाइव जो है सो सॉइल हेल्थ को बचाया जा सकता है। एडिशनली देयर जेनेटिक डाइवर्सिटी को चेंज करके भी यहाँ पे चीज़ों को किया जा सकता है। तो देखिए the Hindu में जो भी राइटर लिखते हैं आर्टिकल को तो अपने हिसाब से लिखते हैं, लेकिन आपको कहाँ पे किस चीज़ को फिट बैठाना है it's depend upon you. Okay, so आप लोग थोड़ा सा सोच समझ के इसका यूज कीजिएगा, आंख बंद करके यूज ना कीजिएगा, नहीं तो दिक्कत होगी। अब यहाँ पे आपको <clears throat> इन जो आपका आ, क्या कहा गया है यहाँ पे कि जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी के एग्रीकल्चर में यूज करते हैं तो जीन एडिटिंग वगैरह जो करते हैं तो हमें एग्रो इंश्योर करना है एग्रो बायो बायोडाइवर्सिटी प्रिजर्व रहे, उसके कारण कोई और थर्ड केस ना आ जाए जो काफ़ी दिक्कत क्रिएट करे। India has led a global आपको conversion on reviving the millet production for the better lives के लिए।
न्यूट्रिशन हो गया, उसके बाद जो है सो environment including at the UN General Assembly appealed to the declare 2023 international year of the millets. तो इंडिया ने बोला है कि 2023 को भाई India Indian year of the sorry आपको international year of the millets घोषित कीजिए, ये इंडिया का अपील है। India world leading producer of the millet है। आज के डेट में जो है सो इंडिया जो है सो आपका लीडिंग प्रोड्यूसर है मिलेट के केस में। उसके बाद में 41% ऑफ द टोटल हमारा जो है सो 2020 में प्रोडक्शन था मिलेट्स का। National government is also implementing the sub mission आपको nutri cereals millet as a part of the national food security में हम लोग इसको लेके आ रहे हैं। स्टेट लेवल जैसो मिशन उड़ीसा का हो गया, मध्य प्रदेश का हो गया, आंध्र प्रदेश का हो गया। आपको टेस्टामेंट टू द आपको रिजॉल्व द आपको साथ में रिवाइव द इंडिजीनियस क्रॉप को लेकर के ओके। अब बात किया गया यहाँ पे कि millet conservation and promotion contribute addressing the food security. यहाँ पे जो बात की गई है वह फूड सिक्योरिटी की बात की गई है। उसके बाद में न्यूट्रिशन इम्प्रूवमेंट के बारे में बात किया गया है। उसके बाद सस्टेनेबल एग्रीकल्चर हो गया which align with the sustainable development goals S G S D G agenda हो गया। Millet production has been proven to enhance the biodiversity, increase the yields for the small holders farmer including the rural women हो गया। और यह जो है सो स्मॉल फार्मिंग करने वाले जो किसान हो गए और वोमेन हो गए वो उनको जो है सो एक uh, मतलब हेल्प प्रोवाइड करता है। The International Fund for Agriculture Development I F A D Tejaswini programme with the Madhya Pradesh show that the growing the millets आपको मिंट नियरली टेन टाइम्स इंक्रीज किया है। इनकम 1800 पर मंथ से जो है सो यह हो गया है सोलह हज़ार दो सौ सत टू सेवेंटी सेवन इन द इक्कीस में। तो अगर आप मिलेट उगाते हैं तो आपका इनकम दस गुना बढ़ सकता है। That is the matter of the point है। आगे बात करेंगे आपको एक स्टडी है बाय द आपको फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन का on the millet in India, emphasis strengthen the value chain for enhancing the nutritional benefit and increasing the farmer income. तो आपको न्यूट्रिशन उगाते हैं तो उससे दो फायदा होता है। एक तो जो खा जो फार्मर उगा रहा हो तो खाएगा भी, तो खाएगा तो उसकी जो है सो न्यूट्रिशन बढ़ता है, पहला पॉइंट, और साथ में फार्मर की इनकम भी यहाँ पे इंक्रीज होता है। <clears throat> अब एक बेटर लाइफ क्या है उसके बारे में हम लोग इसको कंक्लूड भी करेंगे, आप टेंशन नहीं लो कि हम सिर्फ पढ़ते जा रहे हैं, कंक्लूड कर रहे हैं अभी इसको। जाहिर सी बात है कि कुछ आर्टिकल द हिंदू का शुरू के जो है सो लंबे रहते हैं।
तो अब हम बात करेंगे यहाँ पे आपको कि ए बट ए बेटर लाइफ के बारे में बात किया जाए, clear that the path a better life आपको reside in the transforming the food system हो गया। तो यहाँ पे बेटर लाइफ के लिए जैसा हमें ट्रांसफॉर्मिंग द फूड सिस्टम को हमें ट्रांसफॉर्म करना पड़ेगा, जाहिर सी बात है। उसके बाद में जैसा आपको चीज़ों को रेजिलिएंट बनाना पड़ेगा, सस्टेनेबल बनाना पड़ेगा और हमें फोकस करना पड़ेगा इक्विटी पे, इंक्लूडिंग द इंसेंटिवाइजिंग किया जाएगा प्रोटेक्शन ऑफ द कॉमन्स को, enhance the food and nutrition security को इन्हांस करना पड़ेगा and the social protection network including the providing आपको नॉन डिस्क्रिशनरी इनकम सपोर्ट हो गया, promoting the production and the consumption of the nutritious native हो गया, जैसे मिलेट्स हो गया, बाय इन्वेस्टिंग कंज्यूमर। अब यहाँ पे जो आपको जितना भी इसका कंक्लूजन है उसी को यहाँ पे बात किया जा रहा है कि आखिर में हम लोग इसको कैसे प्रमोट करेंगे। तो इसका कंक्लूजन क्या होगा अभी हम आपको बता दे रहे हैं आपको। देखिए इसमें जो बातें की गई है, मोटा मोटी जो बातें किया जाए आपसे, तो इंडिया में जो चीज़ों को डिनाई किया गया है कि ग्लोबल जो हंगर इंडेक्स में इंडिया को क्रिटिसाइज़ किया गया है, तो उसको भारत सरकार मानती नहीं है। कई बार हम लोग बोल चुक बोल चुकी है government in government of India. तो यहाँ पे तीन चार चीज़ों के बारे में मेन बातें की गई है। पहली बात यह किया गया है आपको कि आ, <clears throat> डेटा के बारे में बात किया गया है, तो डेटा जो है सो जो वैल्यूएबल डेटा वही लिखिएगा, नहीं तो नहीं लिखिएगा। बेटर प्रोडक्शन बेटर न्यूट्रिशन के बारे में बात किया गया है कि मिलेट अगर उगाएंगे तो आपका एक बेटर प्रोडक्शन हो गया और मिलेट खाएंगे एक बेटर न्यूट्रिशन हो गया। उसके बाद में फिर सस्टेनेबिलिटी के बारे में बात किया गया है और इन्वायरमेंट कैसे चेंज हो रहा है तो उसको हमें कैसे प्रोटेक्ट करना है और एक बेटर लाइफ के लिए हमें न्यूट्रिशन की ज़रूरत है, उस पर बात की गई है। और एक केस स्टडी जो इन्होंने पब्लिश किया है मध्य प्रदेश का, जो दस गुना मिलेट में दस गुना का इनकम में इंक्रीज होना, यह एक, एक तरह से बहुत अच्छा पॉइंट है, इसको ज़रूर मेंशन कीजिएगा आप, ओके। अब देखिए ये यूनाइटेड किंगडम और यूक्रेन और ये सारा चीज़ है जिसको हम लोग नहीं देखेंगे, economics से रिलेटेड है। हम लोग यहाँ देखेंगे bigger picture in the international financial crisis, तो उसी का हमें लगता है कि यहाँ पे ये बात किया गया है कि इंटरनेशनल फाइनेंशियल क्राइसिस क्या है और इसमें रिसेंटली जो यूके वगैरह में देखने को मिल रहा है तो उस पर बात किया गया है। तो चलिए थोड़ा सा हम लोग इसको देखते हैं। अब यहाँ पे चूँकि राइटर जो बात करेंगे उसको बड़ा क्लियर कट शब्द में हम लोग यहाँ पे एक्सप्लेन करेंगे। तो financial sector play a major role in the modern economics and the banks are the cornerstone of the financial system का। अब यहाँ पे राइटर का कहना है भाई कि फाइनेंशियल सिस्टम जो है या फाइनेंशियल सेक्टर मेजर रोल आपको मॉडर्न economics में प्ले करता है और बैंक उसके लिए जो है सो कॉर्नर स्टोन है, ओके, ध्यान रखिएगा आप। आगे हम बात करेंगे यहाँ पे तो <clears throat> They mobilise the saving for investment के लिए। तो बैंक क्या करता है कि सेविंग को इन्वेस्टमेंट के लिए मोबिलाइज करता है, क्रिएट करता है अपॉर्चुनिटी, रिस्क को पूल करता है, इम्प्रूव करता है एलोकेटिव आपको इफिशियंसी को और लोअर ट्रांजैक्शन कॉस्ट को, और साथ में funds exchange hands between the borrower और साथ में लेंडर्स। तो बैंक यहाँ पे मेन फोकस जैसो इस पैराग्राफ में बैंक पे किया गया है कि बैंक करता क्या है। अब यहाँ पे इंटरेस्टिंग बात जो है, वेरी आपको mechanism that enables the bank offer these valuable services are also which at that times make banks आपको vulnerable small shock and market sentiment. अब यहाँ पे चूँकि बैंक को जो शॉक करने वाली चीज़ें हैं तो कहीं ना कहीं जो है सो बैंक डिस्टर्ब होगा तो इकोनॉमी डिस्टर्ब होगी, क्योंकि जो है सो हमारे फाइनेंशियल सिस्टम का कॉर्नर स्टोन कौन है, बैंक है। तो बैंक में problem, that is the economy में प्रॉब्लम। ओके, <clears throat> तो इसी के बारे में बात किया गया है। अब हम थोड़ा और इसको आगे इलेबोरेट कर रहे हैं। अब यहाँ पे दूसरी जो पॉइंट पे बात की जा रही है, दिस ईयर नोबेल जैसो memorial prize in economic science has been awarded three American economist को यहाँ पे दिया गया है। बेन एस जैसो बर्नानके हो गया, फॉर्मर फेडरल रिजर्व चेयर हो गया, और उसके बाद में डुगलास डब्ल्यू डायमंड हो गए यूनिवर्सिटी ऑफ द शिकागो के, एंड फिलिप एच जैसो डाइबिग हो गए Washington University at the Saint Louis, offering the a deeper understanding of the genesis को लेकर के, <clears throat> साथ में आपको प्रोपगेशन एंड साथ में management of the financial crisis, explaining idea of the Diamond and साथ में जो है सो आपको डेविड का in the 1983 seminal paper on the bank runs in the good beginning. तो यहाँ पे जो है सो एक स्टडी का, का बताया गया है कि आखिर में ये क्या बताने की कोशिश कर रहे हैं। <clears throat> तो इन्हीं को लेकर के अब ये पूरा आर्टिकल चलेगा। इन्होंने बता दिया कि बैंक क्या करता है और नोबेल प्राइज में इन तीन लोगों को मिला है और उनमें से एक को इन्होंने उठाया है और जो है सो फाइनेंशियल क्राइसिस कैसे आता है, बैंक रन क्या है, अब इसी के बारे में आगे बात होगी। तो चलिए इसकी शुरुआत करते हैं हम लोग। अब यहाँ पे बात किया गया है आपको कि इवन आइडियल सिचुएशन आपको हैज अ रिस्क, एक आइडियल सिचुएशन है फिर भी रिस्क है, कैसे? तो ये आपको पेपर थ्री में इकोनॉमी में आएगा। Consider an ideal situation where bank and साथ में फर्म्स आर आर ऑनेस्ट, बैंक और फर्म जैसे ऑनेस्ट है, बैंक आर हेल्दी है and small volume of the non performing loans है, तो that is the healthy situation. Actual में बैंक हेल्दी तब कहा जाएगा जब उसका पैसा एनपीए नहीं हो रहा हो, जैसा दे रहा हो वैसा रिटर्न आ रहा हो।
तो एनपीए का स्मॉल आपको अमाउंट है तो ठीक है। And that economy is not facing any significant आपको adverse such as the war, floods, इस टाइप की कोई चीज़ है नहीं है। इकोनॉमी में प्रॉब्लम होता है तो बैंक में भी प्रॉब्लम होता है। Now ask yourself if you are deposit in a bank are safe under this ideal condition. तो अब यहाँ पे पूछा गया है कि भाई बताओ कि आपके आपने जो डिपॉजिट किया वो सेफ है क्या, according to the Diamond and the जैसे Dybvig. Even this ideal environment, bank may fail to the meet obligation to the depositor due to different kinds of the risk. तो यहाँ पे इस कंडीशन में भी बैंक जो है, इस ideal condition that is the not always possible, but this ideal condition, in this ideal condition में bank not fulfil the requirement of their customer. Okay, और इस सिचुएशन में भी बैंक को रिस्क हो सकता है, it may be possible according to the Nobel prize winner. अब वो रिस्क क्या होगा उसके बारे में थोड़ा सा देखते हैं। Their argument goes as follow. Consider a bank that takes deposit from many small saver से लेके डिपॉजिट लिया, like you and me. We may face sudden need for the cash. हमें अब जरूरत है तुरंत कैश का, due to the unforeseen circumstances आ गया तो हमें अब कैश की जरूरत है। तो वह कैश जाहिर सी बात हम बैंक से ही लेंगे, या बैंक अगर मान लीजिए कि बैंक के पास पैसा नहीं होगा तो कहाँ से देगा। तो इसी का, इसके ऊपर हम लोग अब बात करते हैं। तो अब यहाँ पे है <clears throat> क्योंकि उसमें हमें थोड़ा दिक्कत जा रही थी इसलिए हमने इसको लिया है। तो कहा गया है कि ये फ्रेमवर्क जो है आपका यूज्ड एज ए एक्सप्लेनर के रूप में क्या फ्रेमवर्क है उसको हम लोग थोड़ा देखने की कोशिश करते हैं आपको। तो repeated observation borrower behaviour allow bank to set aside, मतलब कि कहा गया है कि ये जो कंज्यूमर का बिहेवियर रहता है उसके आधार पे कुछ पैसा जो है सो अलग से रखना पड़ेगा आपको, ठीक है, आ, आपको रखना पड़ेगा ताकि जो कंज्यूमर जब माँगता है तो उस टाइम पे आप दे सको, ठीक है। तो यहाँ पे कहा गया है कि आपको अलग से कुछ पैसा रखना पड़ेगा और इसको डेली डिमांड कहा गया है for the withdrawal and the आपको safely give out the rest as a loan, मतलब कि कुछ अलग से पैसा रखिए ताकि कुछ विड्रॉवल में काम आए और कुछ जैसे लोन दिया जाए। <clears throat> The process works well as a long as each depositor, तो यह जैसे आपको, आ, प्रोसेस काम करता है और हर एक expect to depositor withdrawal only when they have real आपको एक्सपेंडिचर नीड्स, जब उसको ज़रूरत पड़ेगा तो वो लेगा। बट सपोज समथिंग चेंज, और यहाँ पे कहा गया कि मान लीजिए कि कुछ चेंज होता है अगर, तो यहाँ पे but suppose something change for the depositor economic political events example के लिए अगर आता है, दिस आपको ट्रिगर कर सकता है belief among the depositor that their deposits at risk, और इस केस में उसका डिपॉजिट रिस्क में हो सकता है। सच एक्सपेक्टेशन कुड बी आपको होली अनफाउंडेड और बिन आपको based on the minor event, लेकिन इस टाइप के इवेंट बहुत कम होते हैं। Now अब यहाँ पे कहा गया है कि तो बेस्ट स्ट्रेटजी इसके लिए क्या होगा, तो what is the best strategy. तो इसके लिए जो है सो आपको best consequently best strategy depositor under these circumstances would be withdrawal his or her own money before it's run out. और यहाँ पे इस केस में क्या होता है कि पैसा जल्दी से लोग निकालना चाहते हैं कि बैंक रन आउट नहीं हो जाए, उससे पहले अपना पैसा हमारे हाथ में आ जाए। ओके, उसके बाद यहाँ पे हम लोग बात करें क्रेडिट मैक्स रो, मार्केट रोल के बारे में। अदर आपको वे आपको विनर बेन आपको Ben Mark made significant contribution in our understanding of the credit market roles in the propagating and accentuating the effect आपको इफेक्ट्स ऑफ द शॉक को लेकर के। During the great depression of the 1930, 7,000 banks United State fail होते हैं, taking with the 7 billion in deposit asset. One can view bank failure at the scale of the consequences of a deep economic downturn होगा तो and stop there. However, the bank, uh, बोलता कि Bernanke in 1983 paper argued that the disruption of the nine, uh, 1930 to 33 reduced the effectiveness of the financial sector as a whole, increasing the real cost, uh, real cost of the आपको intermediating the market and the making credit more expensive and the difficult to obtain. Consequently, जो आपका bank run play an important role in converting the severe but not uh, unprecedented downturn 1920। मतलब यहाँ पे 1929 में ये कहा गया है कि ये जितना भी चीज़ है इसको रोका जा सकता है अगर प्रॉपर रूप में ये किया जाए तो। नेक्स्ट हमारा आर्टिकल है कि plumbing the inner party democracy. तो यहाँ पे कांग्रेस अपने आप को थोड़ा सा <coughs> सॉरी सही करने की दिखावा कर रही है, इंटरनल सिचुएशन वैसे ही रहेगा। <clears throat> तो इसी पे बात हो रही है कि आपको जो पार्टी में इंटरनल डेमोक्रेसी को कैसे ले आया जाए, <clears throat> इनर पार्टी डेमोक्रेसी के बारे में बात किया गया है। तो यहाँ पे inner party democracy is a आपको फेवरेट है buzz word for the Indian political commentators. मतलब इंडिया में इनर पार्टी डेमोक्रेसी आना एक तरह से अपने आप में एक हास्यास्पद लगता है। और ऐसा क्यों कहा जा रहा है इसके पॉइंट ऑफ व्यू को थोड़ा सा देखते हैं। तो आप देखिएगा, Since 2019 there have been 27 articles in mainstream English media publication आपको डिलीवरिंग आपको एक तरह से कहा जाए तो sermons of the Congress about the internal democracy को लेकर के, या इनर पार्टी डेमोक्रेसी वाज आपको एक मैजिक पिल है आज के डेट में। <clears throat> कंट्रेरी ऑफ दिस आपको shallow the theory, it is not because of the current leadership fear losing control. अब देखिए ये जो है आपका प्योरली जो है सो पॉलिटिकल है, जिसके बारे में हम बात नहीं करेंगे। आगे हम लोग बढ़ते हैं, यहाँ पे इलेक्शन प्रोसेस है। Who will the voters in the internal democracy choose the president? Should all the members of the party और ओनली ऑफिस बेरर और the certain category of the leaders vote? If all the members are uh, vote, he, uh, how can their membership verified कैसे किया जाएगा? If uh, only office bearer or selected leaders are vote, what is the basis for their selection? How can be sure that yesterday members or the leaders is still party at the time of the election, given the आपको oligarchy with the आपको which politician are bought and sold today? <clears throat> ये सब चीज़ें जो है सो एक तरह से कहा जाए तो जो कन्फ्यूजन है कि आखिर में इलेक्शन कैसे होगा उसके बारे में। तो Central Election Authority of the Congress headed by the आपको Madhusudan Mistry recruited a massive team of the 943 आपको returning officer from the uh, within the party. These officers were tasked with the overseeing the process of the choosing the delegates from 900 plus जैसे ब्लॉक यूनिट से एंड कांग्रेस से 9000 प्लस हो गया कांग्रेस से across the country either through the election or the consensus based on the आपको membership enrollment. Beginning of the 6 month membership drive and the formation of block assembly and uh, district units over the 98,000 delegates were chosen from the आपको constitutionally defined process से QR code ID and साथ में तो ये कुछ ज़्यादा ही टेक्निकल हो गया है, इसको हम लोग बात नहीं करेंगे, जो हमारे हिसाब की चीज़ होगी वही बात। तो यहाँ पे <clears throat> नेक्स्ट आपका टैक्स कॉन्टेस्ट है, जिसमें जो है सो आपको फॉरेन इन्वेस्टर जो है विड्रॉ फ्रॉम इंडिया इक्विटी मार्केट से 75,000 है, इसके बारे में है। और साथ में new digital banking units inaugurated across the seventy across India 75 हो गया। उसके बाद में wage hike under the general insurance amendment scheme हो गया। और साथ में जैसे आपको central recruiting to be regulate the Odisha <clears throat> हो गया। और साथ में student and the teachers from the DU detained during the protest हो गया।